हेलो फ्रेंज, वेलकम टु स्टॉक्सेंज डाट कॉम आज के इस करेंसी ट्रेडिंग वीडियो में मैं आपको बताऊंगा यूस्टी आई एन आर को कैसे ट्रेड किया जाए और हमें आज ही इसके ट्रेडिंग स्टार्ट क्यों करनी चाहिए especially जो लोग option selling में बहुत जादा interested है और उन्होंने अभी भी margin कम होने के कारण वो trading selling स्टार्ट नहीं कर पाए है तो उनको बहुत सारे doubt होते हैं जब तक वो live trade नहीं लेते हैं उनके बहुत सारे doubt clear नहीं होते हैं कि ऐसा कि या उपर इतना उपर जाएगा तो market में कमें कितना loss होगा क्योंकि option selling एक risky instrument है तो इसलिए अगर आपके पास margin बहुत कम है तो आप एक option selling learning के basis पे भी USD INR currency pair trade कर सकते हैं तो इसमें around एक option sell करने के लिए 3,000 रुपे चाहिए होता है जो कि आपको bank nifty या nifty का option एक lot sell करने के लिए around 70 to 75 thousand रुपेज चाहिए होता है यहाँ पे 3,000 रुपे में ही आप एक lot sell कर सकते हैं USD INR का तो यह learning के वाईस learning purpose से बहुत अच्छा instrument है आप इसको सीखे और trade करना start कीजिए तो चलो यह video start करते हैं तो दोस्तों यह तीन पार्ट की एक video series start कर रहा हूँ USD INR currency trading तो इसमें मैं तीन पार्ट में video बनाऊँगा पहले पार्ट में currency basics के बारे में बताऊँगा USD INR हमें trade क्यों करना चाहिए और यह paper trading से better क्यों है और दूसरे पार्ट के इस video में हम USD INR future contract समझेंगे contract के क्या specification है and futures हम कैसे trade कर सकते हैं USD INR में और finally तीसरे पार्ट में जो की यह पार्ट बहुत important रहेगा USD INR currency की options के बारे में हम समझेंगे options के contract क्या होते हैं option के expiry कब होती है and how to trades options USD INR option और एक last में मैं अपनी एक real trade दिखाऊंगा जो मैंने trade एक week ली थी February में तो मुझे उसमें profit हुआ था या फिर loss हुआ था ये जो वीडियो है ये पहला वीडियो है और इसको start करते हैं बट दोस्तो start करने से पहले ये मेरा चैनल है stocks range जो इस चैनल पर पहली बार आ रहा है वो please मेरे चैनल को subscribe जरूर करिए और ये side वाली घंटी बजाना ना भूले जाके इस घंटी को बजाने से आपको जो भी मैं upload वीडियो नया करूँगा उसका notification आपके mobile पर है email पर आ जाएगा तो यहां क्लिक करके आप इसको subscribe कर सकते हैं तो इंडिया में जो currency pair trading available है सबसे पहले USD INR है USD Japanese currency है Euro USD है GBP INR है JP INR है और GBP USD है तो हमारा mainly focus है USD INR पे जो कि dollar को US dollar को खरीदते आप बेजते हैं against Indian rupees तो उसको हम USD INR trading कहते हैं और यह trading दोस्तो worldwide होती है ऐसा नहीं है सिर्फ इंडिया में यह currency trade हो रही है USD INR पूरे world wise 2400 घंटे trade होती रहती है बट इंडिया में एक limited time होता है सुबा 9 बजे से सामको 5 बजे तर trading करना इंडिया में trading बंद हो जाती है बट इसका मतलब यह नहीं है कि इसकी trading बंद हो चुकी है यह all over worldwide trade होता रहता है अब really में interested है option selling को लेके तो आप इस वीडियो को जरा end तक जरूर देखिए आप USD INR के फाइदे देख पाएंगे कि यह trade हमें start करने से USD INR currency pair सीखने से हमें फाइदा क्या होगा तो इसमें कुछ assumption मैंने लिए हुए है जैसे कि आपको futures या option contract कैसे work करते हैं वो आपको एक idea होना चाहिए अगर आपको idea नहीं है तो आप मेरे previous videos देखिए जिसमें मैंने options से सारी चीज़े स्टार्टिंग से लेके थोड़ा advanced level तक सारी चीज़ें बताई है options selling वैसे सारे मेरे videos basics पर ही होते हैं पहले वाले video देख लीजिए अगर आपको options या future contracts क्या होते हैं वो नहीं पता है और जो लोग ये नया पहली बार video देख रहे हैं अगर आप option selling में सीखने के लिए interested हैं हमारा जो मेरा जो main motive है इस video को बनाना ताकि मैं आपको समझा सकूँ बहुत लोग पूछते हैं मैंने एक video भी बनाया है पिछला paper trading को लेके कि हम एक feel ले सकते हैं कितना loss होता है कितना बेसिक question मुझे पूछा जाता है बहुत कि सर हमने अभी option sell किया है हम इसको expiry तक hold करेंगे कि अभी कल close कर सकते हैं ये position ये छोटी छोटी बहुत सारे doubt हैं बहुत लोगों के मन में और उनके पास ज़्यादा margin नहीं है तो कि वो live trade नहीं ले सकते हैं तो पेपर ट्रेडिंग के लिए पूछते हैं तो लोग तो आप पेपर ट्रेडिंग करने से अच्छा है कि USD INR options ट्रेडिंग करना start कीजिए आपको इसमें जादा से जादा 100-200 रुपे का loss होगा एक lot sell करेंगे और 4-5,000 रुपे आपके account में है तो आप इसको सीख सकते हैं option selling की तरब से तो watch this video till end you will find very interesting we'll explain about each and everything about USD INR option selling मैं again बोल रहा हूँ मेरा focus हमेशा option selling पे ही रहता है तो जो लोग interested है please end तक जरूर देखिये और सबसे अच्छी बात तो भी ने allow किया था पहले bank Nifty को weekly options में trade करने के लिए अब Nifty के weekly options available है और USD INR के भी weekly options available है तो जो theta decay होता है weekly options का वो बहुत जादा होता है मैं last में एक अपना live trade दिखाऊंगा और इसका मतलब यह नहीं है कि मुझे कुछ profit हुआ था या loss हुआ था कि सबको ऐसे ही होने वाला है बेट मैं एक example के लिए आपको एक live trade दिखाऊंगा मुझे क्या हुआ था loss हुआ था या profit हुआ था मैंने USD INR weekly options trade किया था यह बहुत ही अच्छा instrument है जो लोग सीखना चाह रहे है न उनके लिए बहुत अच्छा है कि आप option selling का feel ले सकते है और जो लोग bank nifty में trade कर रहे है तो हमारे पास एक और instrument है USD INR उसमें भी option selling करके हम पैसे कमा सकते है तो हमें currency options या futures trading क्यों करनी चाहिए जो लोग futures में trading नहीं करता हूँ बट जो लोग futures में trade करते हैं और या फिर करना चाहते हैं तो वो start कर सकते हैं currency pair से तो हमें क्यों करना चाहिए सबसे पहली बात हमें ना margin बहुत कम चाहिए होता है USD INR trading के लिए जो mainly लोगों का main constraint होता है उनके पास इतना ज़्यादा account में trading fund नहीं होते हैं ताकि वो futures या फिर option selling कर पाएं बट लोगों को करना है बहुत लोगों को समझ में भी आ चुका है option selling कैसे करते हैं but due to the limitation of money in their account they are not able to sell a single lot of nifty or a bank nifty because they have very limited amount in trading account तो जिन लोगों के पास margin बहुत कम है वो यहाँ पे आके USD INR सीखें और options trading start कर सकते हैं around one lot का future या option sell या buy करने के लिए 3,000 रुपे चाहिए होते हैं बस जबकि nifty और bank nifty में around 70-80,000 रुपे चाहिए होते हैं तो बहुत लोगों के पास होता नहीं है वो तो आपके पास 3 या 4,000 रुपे हैं तो आप start कर सकते हैं option selling या future trading equity जैसे कि मैंने बताया equity options जो होते हैं SBI का option या फिर bank nifty का option या फिर nifty के options बहुत ज़्यादा margin चाहिए होते हैं उन instrument को trade करने के लिए और जैसे मैंने बताया paper trade जो लोग करते हैं कि like हमें एक कोई platform हो जिसमें हम paper trade करके देख सकते हैं अच्छी चीज़ है paper trade करना मैंने एक video भी बना चुका हूँ मैं उस पे मेरे channel पे available है paper trading का एक platform है but paper trading से ज़्यादा अच्छा मुझे ये USD INR trading लगा मैंने सबसे पहले दोस्तो USD INR trading से ही start किया था option selling तो 10,000 रुपे से start किया था मैंने और मुझे confidence आया था जब मैं bank nifty की तरफ move हुआ था या फिर nifty की option selling की तरफ move हुआ था मैं profit में था USD INR option selling के लिए ये paper trading से अच्छा क्यों है क्योंकि आपको max to max per day में न 200-300 रुपे का loss होगा बस और आपका real money लगा हुआ है तो एक जो emotional सो होते हैं trading में वो अगर आप ये USD INR trade करेंगे तो आपके emotion involved होंगे और 200-300 रुपे अगर आप सीखना चाह रहे हैं तो 200-300 रुपे profit या loss कोई बड़ी बात नहीं है तो ये paper trading से better है आप ये start कर सकते हैं और सबसे अच्छी बात जो लोग option selling करते हैं इसमें भी इसमें ज़्यादा move आते नहीं है normally don't move so much like nifty or bank nifty में देखा हूँ एक एक या दो-दो percent 8% का moves एक महीने में एक या दो बार हो जाते हैं और जो लोग option selling करते हैं उन का हमेशा ये रहता है कि instrument है वो ज़्यादा move उपर नीचे ना करे तो currency market जो भी है वो बहुत stable होती है तो यहाँ पर option selling सिफर है क्योंकि यह बहुत ज़्यादा उपर नीचे move नहीं होती है अगर आप nifty या bank nifty का देखेंगे तो 1% move उनके लिए normal रहता उन instrument के लिए बट अगर आप USD INR को देखेंगे तो 1% move ना बहुत rare होते है ऐसा नहीं नहीं होते हैं बत बहुत rare होते हैं साल में 4 या 5 बार ऐसे trading days होते होंगे जिसमें currency pair 1% उपर या नीचे हो रहा होता है आप इसी data को nifty या bank nifty के check करिए 1% आजकल तो जबसे 2018 से बहुत volatile है market 1% का move normal हो गया bank nifty और nifty के लिए कोई भी actually इतना बड़ा movement होता है किसी भी instrument में वो एक किसी reason से होता है let's say interest rate बढ़ गया या फिर surgical strike हो गई तो market बहुत down हा गया तो currency के लिए बहुत सारे events predefined हैं जैसे कि RBI का जो interest rate decide करता है उस दिन हमें doubt रहता है कि साइद currency या currency pair USD INR pair या ऊपर या नीचे हो सकता है क्योंकि mainly currency जो है interest rate पे ही किसी भी country की currency decided रहती है और भी factor होते हैं बट interest rate भी एक बहुत बड़ा factor होता है तो हमें ये इनकी dates पहले से ही पता होती है जैसे कि RBI किस date को अपनी interest rate policies को revise करने वाला है interest rate बढ़ाने वाला है या फिर घटाने वाला है ऐसे ही US में fed meetings होते हैं तो इनकी dates already decided रहती है तो इस दिन हमें already पता है कि अगर कुछ भी interest rate में change हुआ तो currency pairs जो है थोज़ा सा swing दे सकते हैं तो हम उस time period के लिए option selling avoid कर सकते हैं अगर हमें ज्यादा risk नहीं लेना है तो ये भी एक बहुत अच्छी चीज है UST INR में और एक और point क्या है ना किसी भी currency को manipulate करना बहुत difficult है जो कि equity market में बहुत normal होता है कोई भी एक बड़ा trader या बड़ा instrument किसी भी जैसे bank nifty को बहुत FIs बहुत control करते हैं इसलिए in bank nifty में बहुत ज़्यादा swings आते हैं क्योंकि वो control कर सकते हैं बत किसी भी country की currency को control करना manipulate करना वो इतना easy नहीं है और होता भी नहीं है जैसे कि मैंने बताए trade in out of also very large quantity ये out of ऐसा नहीं ये UST INR pair सिर्फ इंडिया में ही trade हो रहा है बाहर भी पूरे all over world ये trade होते रहते हैं currency pair and जो लोग nifty या bank nifty मैं हमेशा nifty या bank nifty ही trade करता हूं option selling में stocks options कभी sell नहीं करता हूं क्योंकि stocks options का पता नहीं रहता है ये मैं पिछले वीडियो में भी बता चुका हूँ जो लोग हुआ आ गया हमारे पास अभी USD INR trade करने के लिए उसमें monthly contracts भी आवेलेबल हैं weekly contracts भी आवेलेबल हैं तो at least हम तीन चीज़े trade करेंगे nifty bank nifty and USD INR तो चलो एक instrument में loss हो रहा है तो एक में profit हो तो diversification हो जाता है अगर हम USD INR और start कर देते हैं trading तो दोस्ते जिन लोगों को अपना free trading account अप stocks में खोलना है वीडियो के description में link दिया गया है उसके use करके आप free account खोल सकते हैं अप stocks में आप मुझे email करिये मैं आपको एक coupon code दूँगा जिसे आपका account opening बिल्कुल free हो जाएगा thanks for watching my video अगर आपको उस रियली में वीडियो अच्छा लगाए तो please do subscribe my channel और like करिये वीडियो को और कोई भी doubt है किसी का किसी भी तरीके का या कोई भी feedback है तो stocksrend at the red gmail.com पे मुझे mail करिये